दोस्तों, bollywood की सुनहरी दुनिया में जितना कठिन एंट्री पाना होता है, उतना ही कठिन वहां पांव जमाए रखना होता है। कभी-कभी कोई वन मूवी वंडर बनकर रह जाता है, तो कभी किसी का दायरा किसी एक किरदार तक ही सिमट कर रह जाता है। एक शानदार शुरुआत के साथ एक बेहतरीन करियर ग्राफ कुछ खुशनसीब कलाकारों के हिस्से ही आता है और इस तरह कई अच्छे कलाकार भी गुमनामी की चादर तले आ जाते हैं। दोस्तों, आज की हमारी पेशकश में एक ऐसे ही कलाकार की बात होगी जो कभी एक उभरता सितारा था, पर वक्त की रेत तले भुला दिया गया। आज यहाँ बात होगी bollywood अभिनेता सुमित सहगल की, जिन्हें कभी जनता का बेशुमार प्यार मिला था, पर अचानक ही सुमित रुपहले पर्दे से गायब से हो गए। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो के जरिए जानें कि सुमित का bollywood का सफर कैसा रहा और अब बड़े पर्दे से दूर वो क्या कर रहे हैं। तो सुमित सहगल से जुड़ी तमाम दिलचस्प जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। सन 1987 में फिल्म इंसानियत के दुश्मन से bollywood में कदम रखने वाले सुमित ने पहली ही फिल्म से धमाकेदार एक्टिंग की थी। अपने चेहरे की मासूमियत के लिए जाने जाने वाले इस अभिनेता का जन्म 18 फरवरी 1966 को मुंबई में हुआ था। उनकी परवरिश मुंबई में ही हुई। सुमित के पिता अपने समय के मशहूर सिनेमेटोग्राफर हुआ करते थे। अपने पिता के साथ फिल्मों के सेट पर अक्सर सुमित का आना जाना होता था। पिता के फिल्मों से जुड़े होने के कारण सुमित ने भी ख्वाब बुना bollywood में करियर बनाने का। अपनी पहली ही फिल्म में सुमित ने संजय दत्त, गोविंदा, मिथुन चक्रवर्ती जैसे बड़े नामों के साथ काम किया था। पर इतनी बड़ी स्टार कास्ट होने के बाद भी सुमित लोगों की नजरों में आ गए। हालांकि फिल्म में सुमित का किरदार उतना बड़ा नहीं था, पर इस किरदार के दम पर सुमित को फिल्मों में काम मिल गया। आगे चलकर सुमित की झोली में कुछ नामचीन फिल्मों को जगह मिली। उनमें से कुछ के नाम हम आपको बताते हैं। सजन की बाहों में, जन्म से पहले, स्वर्ग जैसा घर, सरफिरा, मेहंदी बन गई खून, बाहर आने तक, सिक्का, न्याय अन्याय, गरीबों का दाता, बिल्लो बादशाह, निशानेबाजी, दोस्त गरीबों का, तमाचा, नागमणि, मेरी ललकार जैसी कई फिल्मों में काम किया। उन्होंने अपने समय के तमाम बड़े अभिनेता के साथ काम किया है। दोस्तों, सुमित की एक्टिंग तो दर्शकों को काफी लुभा रही थी, पर किस्मत ने लीड हीरो बनने का उनका ख्वाब पूरा नहीं होने दिया। वो लगभग इन सारी फिल्मों में सेकंड लीड के तौर पर ही नजर आए, पर जो भी रोल्स मिले सुमित ने उन्हें बड़ी शिद्दत से अदा किया। सुमित 1987 से 1995 तक फिल्मी दुनिया में काफी सक्रिय रहे, पर 1995 में आई फिल्में साजन की बाहों में और सौदा की रिलीज के बाद मानो बड़े पर्दे से जैसे गायब से हो गए।
इन 8 सालों में सुमित करीबन 30 फिल्मों में नजर आए थे। रूपा गांगुली के साथ की गई फिल्म बाहर आने तक उनकी सफलतम फिल्मों में से एक है, जिसका गाना काली तेरी चोटी है काफी पॉपुलर हुआ था। दोस्तों, आप सोच ही रहे होंगे कि जब रोल्स मिल ही रहे थे तो सुमित ने बड़े पर्दे को अलविदा क्यों कहा। तो हम आपको बता दें कि सुमित को लीड रोल्स न मिलने और एक ही तरह के सेकंड लीड रोल्स के चलते मानो bollywood में काम करना गवारा ना रह गया था। कुछ कहते हैं जब सुमित फिल्मों में पांव जमाने की कोशिश कर रहे थे तब गोविंदा का स्टारडम काफी ऊपर था। गोविंदा के कारण कई अपकमिंग अभिनेताओं को ढंग का काम नहीं मिला क्योंकि अच्छे रोल्स उनकी झोली में आ जाते थे। अब कारण कुछ भी हो, पर ऐसा लगता है कि फिल्मों में किस्मत आजमाने से सुमित का मन भरसा गया, इसलिए उन्होंने एक लंबे वक्त के लिए फिल्मों से दूरी बना ली। सुमित ने लाइमलाइट में तकरीबन 12 साल बाद वापसी तब की जब उनका डायरेक्ट किया हुआ एक म्यूजिक वीडियो सुर्खियों में आया। इस वीडियो को film Red the dark side में शामिल किया गया था। आगे चलकर उन्होंने प्रोड्यूसर की कुर्सी भी संभाली। 2010 में उन्होंने एक हॉरर फिल्म प्रोड्यूस की जिसका नाम था रॉक। इस फिल्म में उदिता गोस्वामी और तनुश्री दत्ता लीड एक्ट्रेस थे। अब सवाल यह है कि सुमित आजकल क्या कर रहे हैं। दोस्तों, सुमित ने सुमित आर्ट नाम की एक कंपनी खोली है जो साउथ इंडियन फिल्मों के लिए डबिंग का काम करती है और आजकल सुमित अपने डबिंग बिजनेस से काफी खुश हैं। दोस्तों, सुमित के माता-पिता और उनके परिवार के बारे में जानकारियां पब्लिक डोमेन में ज्यादा उपलब्ध नहीं है, पर हाँ, उनकी शादियां काफी चर्चा में रहीं। उन्होंने दो दो खूबसूरत मुस्लिम अभिनेत्रियों से शादी की है। सुमित की पहली शादी सन 1990 में एक्ट्रेस shaheen banu से हुई थी। शाहीन एक बेहद खूबसूरत अदाकारा थी, तो फिल्म अभिनेत्री सायरा बानो की भतीजी भी हैं। शाहीना अभिनेता सलमान खान की एक्स गर्लफ्रेंड भी रह चुकी हैं और फिल्म आई मिलन की रात से फिल्मी दुनिया में एंट्री की थी। शाहीन के साथ सुमित की शादी करीब 13 साल चली। इस शादी से 1997 में सुमित और शाहीन को एक बेटी भी हुई जिनका नाम है sayyeshaa saigal. सायशा ने भी फिल्मी दुनिया को अपनी कर्म भूमि बनाया और हिंदी के साथ साथ साउथ की फिल्मों में भी काम किया। दोस्तों, आपने आयशा को अजय देवगन के ऑपोजिट फिल्म शिवाय में देखा होगा, जो कि इनकी पहली हिंदी फिल्म थी। सायशा ने 2019 में आर्या से शादी कर ली थी। 2003 में शाहीन से अलग होने के बाद सुमित ने शादी की farah naaz से, जो कि फेमस अदाकारा तब्बू की बड़ी बहन है। तो इस तरह सुमित रिश्ते में तब्बू के जीजा लगते हैं। फराह और तब्बू अभिनेत्री शबाना आजमी की भतीजियां लगती हैं। फराह भी अपने समय की एक नामचीन अभिनेत्री हैं और उनकी पहली शादी बिंदु दारा सिंह से हुई थी। बिंदु से अलग होने के बाद उन्होंने सुमित का हाथ थामा और आज दोनों बहुत खुश हैं और एक साथ बिजनेस संभाल रहे हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो के जरिए हमने आपको 80 और 90 के दशक के खोए सितारे सुमित सहगल की biography बताई। उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। तो जुड़े रहें हमारे साथ ऐसी तमाम दिलचस्प वीडियो के लिए। धन्यवाद।